हेलो नमस्कार किसान भाइयों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि गेहूं की पैदावार हम कैसे बढ़ा सकते हैं। इस वीडियो में आज हम आपको ऐसे चार खास कार्यों के बारे में बताएंगे जिनको यदि आप गेहूं बुआई के समय से लेकर पहली सिंचाई तक करते हैं तो आप इस साल गेहूं की फसल से हाईएस्ट पैदावार ले सकते हैं। आपने अक्सर सुना होगा किसान भाइयों कि गेहूं की जो नई वैरायटियां आई हैं उनमें से कुछ वैरायटियां ऐसी हैं जो सत्तर कुंटल पैदावार दे रही हैं, कुछ किसान भाई ऐसे हैं जो अस्सी कुंटल तक भी पैदावार प्राप्त कर रहे हैं, लेकिन उन्हीं वैरायटियों को जब हम लगाते हैं तो हमें पैदावार उतना नहीं मिल पाती है।
तो आज इस वीडियो में हम आपको संपूर्ण विश्लेषण देने वाले हैं। तो यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं किसान साथियों तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आगे भी आपको गेहूं की खेती से जुड़ी हुई ऐसी ही जानकारी मिलती रहे। नंबर वन पर किसान भाइयों आपको जिस खास कार्य को करना है वह है उन्नतशील वैरायटी का चुनाव करना। किसान भाइयों सबसे पहले आपको एक अच्छे बीज का चुनाव करना है जो आपके क्षेत्र और आपके जलवायु के अनुसार सबसे ज़्यादा पैदावार दे सके। किसान भाइयों यदि हमारा गेहूं का बीज ही अच्छा नहीं होगा, वैरायटी ही बढ़िया नहीं होगी, तो उसमें हम कितना भी डीएपी डाल दें, कितना भी यूरिया, कितना ही पोटाश डाल दें, हमें ज़्यादा पैदावार नहीं मिल सकती। तो सबसे पहले किसान भाइयों आपको एक अच्छी वैरायटी का चुनाव करना है। अब अच्छी वैरायटियों में कुछ जो टॉप सबसे ज़्यादा पैदावार देने वाली वैरायटियाँ हैं, यदि हम उनके नाम की बात करें तो आप डी बी डब्ल्यू तीन सौ तीन, डी बी डब्ल्यू दो सौ बाईस, श्री राम की सुपर तीन सौ तीन, श्री राम की सुपर एक सौ ग्यारह, श्री राम की सुपर दो सौ बहत्तर, एच आई सतासी उनसठ, एच आई छियासी तिरसठ, एच डी बत्तीस छब्बीस, एच डी तीस छियासी, एच डी उनतीस सड़सठ, पी बी डब्ल्यू तीन सौ तिरालीस और पी बी डब्ल्यू आठ सौ छब्बीस की बुआई कर सकते हैं। ये जो गेहूं की वैरायटियां हैं किसान भाइयों, सभी प्रकार के परिस्थिति में आपको सबसे ज़्यादा पैदावार निकालकर देने की क्षमता रखती हैं। सबसे पहले किसान भाइयों आपको एक अच्छी वैरायटी को चुनना है, फिर उसकी बुआई करनी है। नंबर दो पर किसान भाइयों आपको जिस खास कार्य को करना है वह है संतुलित मात्रा में खादों का प्रयोग करना। अब यदि हम गेहूं बुआई के समय पर किसान भाइयों संतुलित मात्रा में सभी प्रकार के उर्वरक डाल दें, जिन मुख्य पोषक तत्वों की आवश्यकता हमारे गेहूं के पौधे को शुरुआती अवस्था में होती है, यदि हम उसका प्रयोग कर दें किसान भाइयों तो क्या ही कहने। तो सबसे पहले आपको संतुलित मात्रा में उर्वरक का प्रयोग करना है। अब यहाँ पर किसान भाइयों जो बड़े पैमाने पर हमारे किसान साथी हैं वह गेहूं बुआई में डीएपी का प्रयोग करते हैं। मैं डीएपी का विरोध नहीं करता, आप डीएपी का प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन किसान भाइयों डीएपी एक संपूर्ण खाद नहीं है। इसमें सभी प्रकार के जो मुख्य पोषक तत्व हैं वह नहीं पाए जाते। इसमें से जो सबसे मेन पोषक तत्व मिसिंग है वह है पोटास। अब बहुत सारे किसान भाई सिर्फ डीएपी डाल के बुआई कर देते हैं, जिससे किसान भाइयों पोटास की कमी पौधे में बरकरार रहती है और पैदावार कम हो जाती है। तो आपको किसान भाइयों यदि डीएपी डालना है तो प्रति एकड़ लगभग 50 किलो डाल सकते हैं और साथ में किसान भाइयों आपको 25 किलो पोटास भी मिलाना है। अगर पोटास मिला के आप डाल देते हैं तो नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम तीनों का कॉम्बिनेशन बन जाएगा किसान भाइयों, आपके पौधे को संपूर्ण पोषक तत्वों की पूर्ति हो जाएगी। यदि आप डीएपी नहीं डालना चाहते हैं, एनपीके बारह बत्तीस सोलह का प्रयोग करना चाहते हैं तो यह एक संपूर्ण खाद है किसान भाइयों। इसमें तीनों मुख्य पोषक तत्व पाए जाते हैं, तो इसका भी प्रयोग आप कर सकते हैं। इसकी मात्रा किसान भाइयों आपको लगभग 50 से 55 किलो प्रति एकड़ के हिसाब से लेनी है। अब यहाँ पर आपको एक चीज़ का और ध्यान रखना है, यदि आपके खेत में सल्फर की कमी है किसान भाइयों तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप डीएपी के साथ भी और एनपीके बारह बत्तीस सोलह के साथ भी एक बैग एसएसपी का प्रयोग जरूर करें। एसएसपी एक बहुत महत्वपूर्ण खाद है किसान भाइयों, यह सल्फर का बहुत अच्छा स्रोत है। साथ ही इसमें 16% फास्फोरस और 19% कैल्शियम भी मिल जाता है, जिससे हमारे पौधे के सभी प्रकार के पोषक तत्वों की पूर्ति हो जाती है। इसको भी किसान भाइयों आप गेहूं बुआई के समय एक एक बैग दोनों के साथ में मिला सकते हैं। इस कॉम्बिनेशन के साथ में किसान भाइयों यदि आप गेहूं में बुआई के समय इन खादों का प्रयोग करते हैं तो आपको सबसे बढ़िया रिजल्ट देखने को मिलेगा। नंबर तीन पर किसान भाइयों आपको जिस गलती को नहीं करना है वह है बीज उपचार करके गेहूं की बुआई करना। अब किसान भाइयों बहुत सारे बड़े पैमाने पर हमारे किसान साथी ऐसे हैं जो गेहूं के बीज का उपचार नहीं करते हैं, बिना बीज उपचार किए गेहूं की बुआई कर देते हैं। किसान भाइयों बहुत बड़ा धोखा है, आप लोग यदि गेहूं के बीज का उपचार करके बुआई नहीं करते हैं तो भविष्य में आपको इसका परिणाम भी भुगतना पड़ेगा। सबसे पहले तो आपकी पैदावार कम होगी और भविष्य में आपको ज़्यादा बड़ा खर्चा करना पड़ेगा और आपको फ़ायदा भी उतना बढ़िया नहीं मिलेगा। तो शुरुआत में ही आपको गेहूं के बीज का उपचार कर लेना है। इसका खर्च मात्र आपको 75 से लेकर 120 रुपए के आसपास प्रति एकड़ आएगा किसान भाइयों, लेकिन इसको करने से आपके लगभग 70% तक जो बीमारियां हैं वह दूर हो जाएंगी और भी बहुत सारे फायदे मिलेंगे। जैसे किसान भाइयों गेहूं में फुटाव अच्छा होगा, हरियाली बढ़िया रहेगी, फसल ग्रोथ अच्छे तरीके से करेगी। अब गेहूं के बीज का उपचार कैसे करें? सबसे पहले आपको लेना है टेबुकोनाजोल 40 एम एल। इसका जो एक एम एल है किसान भाइयों वह एक के जी बीज के लिए पर्याप्त है, तो 40 एम एल आप लीजिए, 40 के जी बीज इससे आप उपचारित कर सकते हैं। साथ में आपको लेना है बीटाबैक्स 80 ग्राम। यह 2 ग्राम दवाई किसान भाइयों एक के जी बीज के लिए लगभग पर्याप्त है, तो इसको किसान भाइयों आप 80 ग्राम लें।
यदि आपको किसान भाइयों दीमक की समस्या है, आपके खेत में ऐसा लगता है कि दीमक का भी अटैक होता है, तो आप इमिडाक्लोप्रिड का भी प्रयोग कर सकते हैं। इन सभी को मिलाकर किसान भाइयों गेहूं के बीज का उपचार जरूर करें। उसके बाद आपको बहुत बढ़िया तरीके से किसान भाइयों आपकी फसल जो है वह ग्रोथ करते हुए चलेगी, आपको बहुत ज़्यादा पैदावार प्राप्त होगी। सबसे अंत में किसान भाइयों आपको जिस बात का ध्यान रखना है वह है संतुलित समय पर गेहूं में पहला पानी लगाना। किसान भाइयों गेहूं में पहला पानी आप 21 से 22 दिन के बाद में लगा सकते हैं, लेकिन पहला पानी किसान भाइयों हमारी गेहूं की फसल के लिए अत्यंत आवश्यक माना जाता है। तो जब भी आप पहला पानी लगाएं तो कुछ बातों का ध्यान जरूर रखें। जैसे किसान भाइयों जो पहला पानी है आपको हल्का लगाना है। यदि किसान भाइयों शुरुआती अवस्था में आप अधिक मात्रा में सिंचाई कर देते हैं तो काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो सकता है। यहीं पर हमारी जो पैदावार है एक से डेढ़ कुंटल तक कम हो सकती है। तो सबसे पहले आपको जो पहली सिंचाई है बहुत ही हल्की करनी है और आपको ध्यान रखना है किसान भाइयों कि एक एकड़ में लगभग चार से पाँच क्यारे बनाने हैं और दिन में ही आपको सिंचाई करनी है। सभी क्यारों में हल्का हल्का पानी ही डालना है। पहला पानी यदि आप हल्का लगाते हैं किसान भाइयों तो कई सारे लाभ होंगे। जैसे किसान भाइयों आपकी जो पैदावार होगी वह एक से लेकर दो कुंटल प्रति एकड़ तक बढ़ जाएगी। साथ ही कल्ले अधिक आएंगे, हरियाली अच्छी रहेगी, फुटाव बहुत बढ़िया तरीके से होगा और भविष्य में किसान भाइयों आपकी जो फसल है वह गिरेगी नहीं, जड़ों का विकास अच्छे से होगा और आपके जो दाने हैं वह पतले नहीं आएंगे, दाने मोटे, चमकदार और वजनदार होंगे, जिससे आपको भरपूर मात्रा में पैदावार प्राप्त होगी। किसान भाइयों यदि आप इन चार खास कार्यों को सही समय पर करते हैं तो निश्चित ही इस साल आप गेहूं की फसल से सर्वाधिक पैदावार प्राप्त करेंगे। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को अन्य किसान भाइयों के साथ ज़रूर शेयर करें। साथ ही वीडियो को एक लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।